नेक्स्ट टॉपिक है magnetic field due to a current carrying solenoid. आप देखो Solenoid क्या होती है। A coil having number of turns of insulated copper wire wrapped closely in the shape of a cylinder is called a solenoid. तो देखो जैसे वायर को बैंड करके हमने एक सर्कुलर लूप बनाया था और उसी वायर को बैंड करके हम बार बार बैंड करके एक वायर को बार बार बैंड करके हम अगर उसको, तो देखो एक इंसुलेटेड कॉपर वायर को लेके, इंसुलेटेड कॉपर वायर मीन्स जैसे हमारे पास सपोज कोई वायर है ऐसे, उसके ऊपर हमने एक धागा ऐसे चढ़ा रखा है, क्लियर है, इस तरह से कुछ होता है। देखो एक कॉपर वायर को लेके हमने उसके ऊपर धागा हम लपेट देंगे तो वो क्या हो जाएगी, इंसुलेटेड कॉपर वायर हो जाएगी हमारी, ठीक है। तो इस इंसुलेटेड कॉपर वायर को हम इस तरह से क्लोजली वाउंड कर दें in the form of a cylinder. इस तरह से हमने इस वायर को ऐसे वाउंड कर रखा है, तो ये क्या होगी हमारी Solenoid, इसको हम बोलते हैं Solenoid. तो अगर इस Solenoid के अंदर हम करंट फ्लो करवाए तो इसके अंदर भी क्या होगा, एक MagneticField प्रोड्यूस होगा, जैसे कि बार मैग्नेट के अंदर होता है। तो देखो इसके, इसको हम इसके अंदर करंट फ्लो करवाना चाहते हैं, तो करंट फ्लो करवाने के लिए देखो इस तरह से इसमें करंट फ्लो करेगा। तो देखो इसके लिए अलग से एक डायग्राम बनाते हैं। ये हमारा सपोज यहाँ पे हमारी Solenoid रखी हुई है having N number of turns, इसके अंदर कितनी नंबर ऑफ टर्न्स हो सकती हैं। तो इसमें करंट फ्लो करवाने के लिए हमने इसको देखो एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया, ठीक है। ये बैटरी का पॉजिटिव, ये बैटरी का नेगेटिव, ये, और यहाँ पे एक की लगाई हुई है हमने। तो ये हमारी हो जाएगी करंट की डायरेक्शन, ठीक है। तो जब इसके अंदर देखो करंट फ्लो होगा, करंट फ्लो होगा तो क्या होगा, MagneticField प्रोड्यूस होगा, ठीक है। ये हम पढ़ रहे हैं इस चैप्टर में, MagneticField प्रोड्यूस होगा। और MagneticField कैसे प्रोड्यूस होगा, कंसेंट्रिक सर्कल्स की फॉर्म में होगा। तो देखो ये जितनी भी नंबर ऑफ टर्न्स है सभी का क्या होगा, एक MagneticField होगा। इस टर्न का अलग से MagneticField लाइंस होगी, इसकी अलग से होगी, इसकी अलग से होगी। तो सभी की जो टोटल ऐड होके नेट MagneticField जो हमारा होगा यहाँ पे, वो हमारी हो जाएगी इस तरह से। क्लियर है, ठीक है। तो ये हो जाएगा नेट इसका MagneticField. ऐसे ही नीचे की साइड यहाँ पे हो जाएगा।
तो ये डायरेक्शन हो जाएगी। अब देखो यहाँ Solenoid के अंदर, अब यहाँ पे जो MagneticField है, ये जो सर्कल है, इनका साइज़ क्या होगा, बड़ा होता जाएगा, सर्कल का साइज़ बड़ा होगा तो जो MagneticField लाइन्स है यहाँ पे नियरली स्ट्रेट लाइन की तरह हमें दिखाई देंगी, ऐसे इस तरह से। तो नियरली स्ट्रेट लाइन ऐसे हो जाएंगी, ठीक है। ये नीचे वाले के लिए देखो ये ऐसे जा रही थी ना, अंदर ऐसे जा रही है, तो एरो का साइन हमने इसकी तरफ लगाया। ऐसे ही ये जहाँ पे एंटर कर रही है तो एरो का साइन हमने यहाँ पे ये अंदर की तरफ लगाया है। तो ये हो जाएगा magnet magnetic field in the solenoid. अब देखो इसकी डायरेक्शन हमने यहाँ पे नॉर्थ लिखा है, यहाँ पे साउथ लिखा है, और जो नेट जो MagneticField के जो लूप है इनकी डायरेक्शन कैसे है, ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो देखो अगर हम एक सिंगल लूप को कंसिडर करें, सिंगल लूप के अंदर जो करंट की डायरेक्शन है वो क्या है, नीचे क्लॉकवाइज है। तो यानी अगर देखो यहाँ पे इस पॉइंट पे देखें, सभी लूप्स के इस पॉइंट पे जो ये डायरेक्शन है नेट, ये हमारी कैसे जा रही है, इसको देखो ये इमेजिन इमेजिन करके देख सकते हैं। तो देखो जो हमारी जो करंट की डायरेक्शन है वो इस साइड है, ठीक है, करंट की डायरेक्शन हमारी इस साइड है। तो जो कर्लिंग ऑफ फिंगर है वो कैसे आ रही है, एंटी क्लॉकवाइज आ रही है ना। तो देखो इसलिए हर एक लूप की जो नेट है वो ऐड होके हमारी जो कंसेंट्रिक सर्कल्स है वो सभी का हमने एक कॉमन ये कंसेंट्रिक सर्कल्स हमने ये नेट एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में दिखाए हैं। ऐसे ही यहाँ पे हो जाएगी। तो ये हमारा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अगर इस तरह से निकलेंगे तो यानी ये इसका हो जाएगा नॉर्थ पोल और ये हो जाएगा इसका साउथ पोल। अब देखो ये पैटर्न क्या तुम्हें ऐसा नहीं लग रहा कि ये एक बार मैग्नेट के पैटर्न की तरह है? हमने बार मैग्नेट का भी तो इस तरह से ही ड्रॉ किया था। देखो बार मैग्नेट का ऐसे करते हैं ना, यहाँ पे ये बार मैग्नेट है, ये है इसका नॉर्थ पोल, ये इसका साउथ पोल। तो बार मैग्नेट में भी जो फील्ड लाइंस होती है नॉर्थ से निकलती है और साउथ के अंदर एंटर करती है। ऐसे ही इस Solenoid के अंदर भी जो है नॉर्थ से निकल के साउथ के अंदर क्या है ये एंटर कर रही है। तो इसका जो पैटर्न है इसके नियर बिल्कुल सेम है। तो हम कह सकते हैं कि जो ये Solenoid होता है ये बार मैग्नेट की तरह बिहेव करता है। Solenoid behaves like a bar magnet. तो यानी अब देखो इसके अंदर यहाँ पे अगर हम देखें तो जो MagneticField है वो नियरली स्ट्रेट लाइंस की फॉर्म में है। तो यानी इसके हर एक पॉइंट पे जो MagneticField की स्ट्रेंथ क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। तो यानी MagneticField स्ट्रेंथ सेम होगा तो अगर हम इसके अंदर कोई मटेरियल रख दें तो उसको ये मैग्नेटाइज कर सकता है। तो अगर हम हमें कोई भी मटेरियल, जैसे कि हमें एक आयरन की रोड हम ले लें, हमारे पास एक आयरन की रोड है और उसको हमने मैग्नेटाइज करवाना है, इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाना है, बना सकते हैं ना किसी भी हम आयरन की रोड लेके उसको अगर हम MagneticField दे दे तो क्या होगा, वो इलेक्ट्रोमैग्नेट में चेंज हो जाएगा। यहाँ पे हमने एक रोड रख दिया है यहाँ पे, और इस रोड के ऊपर हमने ये वायर को वाउंड किया हुआ है और इसको हमने करंट दे दिया बैटरी की हेल्प से, और ये होगी हमारी की। तो क्योंकि MagneticField यहाँ पे स्ट्रेंथ, MagneticField की स्ट्रेंथ जो है हर एक पॉइंट पे सेम है इनसाइड द Solenoid, तो इस जो ये रोड है हमारी आयरन की, इस रोड को ये मैग्नेटाइज कर सकता है। तो ये है हमारा टॉपिक ऑफ Solenoid. ओके।